अस्सलाम वालेकुम friends, my name is Bilal China, welcome to my YouTube channel bilal programmer। Friends, आज हम लोग प्रोग्राम बनाएंगे, फाइव वैल्यू जो है इन यूज़र से गेट करेंगे और उसको स्टोर करवाएंगे यूजिंग लूप, लूप की मदद से। प्रीवियस प्रोग्राम जो हमने बनाया था उसके अंदर भी वैल्यू को स्टोर करवाया था, लेकिन विदाउट यूजिंग लूप। आज हम लोग बनाएंगे लूप की मदद से। तो प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं। अगर आपने प्रीवियस लेक्चर नहीं लिया तो आप वो लेक्चर ले सकते हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। यहाँ में मैं इंट लूँगा, एक जी वेरिएबल लूँगा, इसके अंदर फाइव जो है वो डिक्लेयर करवा दूंगा, मतलब कि मैंने पाँच जो है जी की वैल्यू गेट करनी है। ये किस तरह से होता है, किस तरह सेटअप है, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा, किस तरह से वेरिएबल को डिक्लेयर करवाते हैं। यहाँ पे मैं लिखूँगा इंटर एनी नंबर। यहाँ पर मैं फॉर लूप का यूज़ करने वाला हूँ। फॉर लूप देखिए कि किस तरह से लगती है। इंट लगाऊंगा मैं। अब यहाँ पर मैं एक वेरिएबल लूँगा, कोई भी वेरिएबल लूँगा, याद रखिएगा जो आपने Array का वेरिएबल लिया हुआ है, आइडेंटिफाई जो लिया हुआ है वो सेम ना हो, वो कोई और हो, और जो आप लोग इंट लूप के लिए यूज़ करेंगे वो कोई और हो। तो मैंने जिस तरह ए ले लिया, आप कुछ भी ले सकते हैं। इसको इक्वल कर दें ज़ीरो के, और यहाँ पर आप लोगों ने करना है ए और लेस देन फाइव, यानी कि आपके लिए फाइव ही वैल्यूज़ आपको चाहिए, लेस देन फाइव हो जाएंगी क्योंकि आप लोग जो है ज़ीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, इक्वल टू ज़ीरो से। और यहाँ पर आप इंक्रीमेंट लगा देंगे ए प्लस प्लस। सबसे पहले हम लोग वैल्यू गेट करके देखेंगे कि वैल्यू हम लोग गेट कर सकते हैं कि नहीं। सीन लगाएंगे, सीन लगाने के बाद हम लोग लिखेंगे यहाँ पर, आइडेंटिफायर अपना जो हम लोगों ने लिया है, और यहाँ पर लिख देंगे जस्ट सिंपल ए। अब प्रोग्राम को जस्ट एग्जीक्यूट करके देखते हैं कि हमारा प्रोग्राम वैल्यू गेट कर रहा है कि नहीं। अब जिस तरह हमारे पास इसकी आउटपुट आई है, हमारे पास जो है वैल्यू जो है वो गेट हो रही है प्रोग्राम के अंदर, पांच वैल्यू हमारे पास जो है आ गई। अब इसी वैल्यू को हम लोगों ने स्टोर करवाना है, तो स्टोर किस तरह से करवाएंगे, इस ये भी लूप की मदद से हम लोग कराएं बनाएंगे। प्रीवियस अगर आप लोगों ने प्रोग्राम देखा हो तो काफ़ी हमारा प्रोग्राम जो लेंथी बन चुका था, लेकिन आज का प्रोग्राम बिल्कुल भी लेंथी नहीं बनने वाला। यहाँ पर एक मैं लिखूंगा C out value stored, values are stored. तो यहाँ पर अब इसको लिखते हैं। <clears throat> यहाँ पर अब हम लोगों ने क्या करना है कि वही फॉर लूप यहाँ पर यूज़ करनी है जो हम लोगों ने ऊपर यूज़ की थी, int equal to int equal to zero. अब ये फॉर लूप किस तरह से वर्क करती है, किस तरह से काम करती है, ये मैं अपनी प्रीवियस लेक्चर में बता चुका हूँ जब हम लोग ने फॉर लूप का टॉपिक पढ़ा था। तो आपको इसका लिंक भी जो है डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। अगर आप न्यू यूज़र हैं तो आपको फॉर लूप यूज़ करनी आनी चाहिए। अब यहाँ पर हम लोगों ने क्या करना है, सी आउट लिखेंगे। सी आउट लिखने के बाद आइडेंटिफाई लिखेंगे जो हम लोगों ने Array के लिए डिफाइन किया था जी, और इसके अंदर जस्ट ए को जो है वो लिख देंगे। और उसके बाद जो है फिर एफ इलेवन करेंगे तो आप देख सकते हैं वैल्यू जो हमारे पास अब आउटपुट से इसका जो आंसर आएगा हमारे पास यहाँ पर सेमी कॉलम, एरर आ गया सेमी कॉलम का।
अब हमारे पास इसकी आउटपुट आई है। आउटपुट में हम लोगों ने अब प्रोग्राम को वैल्यूज इंटर करेंगे 1 2 3 4 और 5। आप देख सकते हैं मैंने 1 2 3 4 5 वैल्यूज़ नहीं और इसने वैल्यू क्या कर दी, स्टोर करा दी। अब ये इसके साथ आया बिल्कुल। अब इसको इससे सेपरेट करने के लिए हम लोग क्या लिखेंगे, जस्ट यहाँ पर एंडल का इस्तेमाल करेंगे। एंडल क्या होता है, बेसिकली लाइन को ब्रेक करने के लिए होता है कि लाइन ब्रेक हो जाती है और जो हमारा लिखा हुआ फॉर्मेट होता है वो नेक्स्ट लाइन पे चला जाता है, जो भी हमारी स्टेटमेंट होती है। अब इसके अंदर हम लोग लिखेंगे यहाँ पर 1 2 3 4 5, तो आप देख सकते हैं 1 2 3 4 5 यहाँ पर हमारे पास आ गया। अगर आप चाहते हैं कि ये इसी तरह से आए जिस तरह से ये वर्टिकल में लिखा हुआ है, कॉलम में आए रो में ना आए, तो इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग एंडल लिखेंगे, एंडल यहाँ पर लिखेंगे और इसको F11 कर देंगे। प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करके चेक करते हैं। अब आप लोगों ने क्या करना है, वैल्यू देनी है, कोई भी वैल्यू देख सकते हैं। आप देख सकते हैं 1 2 3 4 5 ये वैल्यू सारी की सारी आ गई। इस तरह से आप सिंपल से आप प्रोग्राम जो है वो बना सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ये वैल्यू जो है इस फॉर्मेट में चाहे उसके अंदर गैप है, उसके लिए क्या करेंगे आप, उसके लिए आपको जो है इस एंडल को ख़त्म करना पड़ेगा। एंडल को ख़त्म करने के बाद डबल कोट्स और स्लैश टी, स्लैश टी का हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ चुके हैं इसके बारे में भी। स्लैश टी होता है जो 8 स्पेस होता है, इसके अंदर ऑटोमेटिक ही 8 स्पेस आ जाएंगी। प्रोग्राम को एग्जीक्यूटिव वैल्यू इंटर की, आप देख सकते हैं 1 2 3 4 5 ये वैल्यूज़ आ गई। तो ये था यूजिंग लूप, बिल्कुल एक छोटा सा स्टेप, स्टेप बाय स्टेप करते जाएंगे, कितना बड़ा प्रोग्राम बन गया, लेकिन बहुत सिंपल सा है। तो नेक्स्ट में क्या पढ़ने वाले हैं मैं आपको बता दूं। नेक्स्ट में हम लोग क्या करेंगे, ये जो वैल्यू हमारे पास आ चुकी है इसकी जो आउटपुट आई है इसका हम लोग सम निकालेंगे और इसकी एवरेज। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, जो मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।